ऊपर से इन्होंने बिना मास्क के और उन्होंने प्रदर्शन किया है। परसों उन्होंने प्रोटेस्ट किया, तमाम गाड़ियां, सरकारी गाड़ियां तोड़ दी, पंचर कर दी गई। ये केवल इनके पास कोई मुद्दे नहीं है। आने वाले चुनाव में जो निगम के चुनाव दिल्ली के अंदर है, सर पावर का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन पावर को वहां इस्तेमाल करें ना जो कि गली कूचों में शराबें बिकती हैं, अवैध शराबें बिकती हैं।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. बोलिए नेताजी में आज मेरे साथ मौजूद हैं द्वारका विधानसभा के उपाध्यक्ष और रजौरी गार्डन से वीसी अमित कनौजिया। अमित कनौजिया द्वारका विधानसभा का पुराना चेहरा है, आम आदमी पार्टी से काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं और अलग-अलग राजनीतिक मुद्दों पर लगातार अपनी राय रखते रहते हैं। आज हम इनसे बात करेंगे उस शराब नीति की जिसका विरोध भारतीय जनता पार्टी पिछले कई महीनों से कर रही है और सीलिंग का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। अमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रवीण जी।
अमित जी, केजरीवाल सरकार ने एक फैसला लिया, अपनी आबकारी नीति में बदलाव किया और उस बदलाव के बाद जो है कहा जा रहा है कि गली मोहल्लों में जो है शराब की दुकानें खोल दी गई, जिसका असर, बुरा असर महिलाओं और बच्चों पर पड़ेगा। तो ये फैसला क्यों लिया गया और इसका विरोध विरोधी पार्टियां क्यों ना करें, ये बताइए।
प्रवीण जी, देखिए, तीन नियम बनाए गए आबकारी नियम के अनुसार। पहला नियम जो बनाया गया वो शराब की जो जो खरीदने की उम्र जी जो थी पहले, शराब खरीदने और पीने की उम्र पहले 25 साल थी, उसको 21 वर्ष कर दिया गया, जो कि नोएडा उत्तर प्रदेश में भी उस 21 साल है, यहाँ पे भी 21 साल कर दिया गया। और पहले क्या हुआ करते थे, युवा लोग जो थे वो 21 साल की उम्र थी तो दिल्ली से बाहर से शराब पी के आते थे और एक्सीडेंट का शिकार होते थे, तमाम उनके साथ हादसे हो जाते थे। तो उत्तर प्रदेश में जो उम्र है 21 साल की, उसी को दिल्ली सरकार ने 21, उसी को लेके 21 साल कर दिया गया। दूसरा जो नियम बनाया गया कि शराब की जो दुकानें पहले छोटी छोटी दुकानें हुआ करती थी, डेढ़ सौ डेढ़ सौ स्क्वायर फीट की दुकानें हुआ करती थी, लोग सड़कों पे लाइन लगा के शराब खरीदा करते थे, लंबी लंबी लाइनें लगती थी और कि उन लोगों को एक तरह से जैसे जेल होता है, जेल के बाद भीड़ लगी होती है, इस प्रकार से जेल की तरह ट्रीट किया जाता था। मगर अभी जो आपका नियम जो दूसरा बनाया उसमें 500 स्क्वायर फीट की दुकान का नियम बनाया गया कि लोग अंदर जाएं, अंदर जाके अपने पसंद से जैसा उनको दुकानदारी करनी है वैसे खरीद के लाएं। और तीसरा जो हुआ, तीसरा जो नियम था वो हर वार्ड में, दिल्ली में दो सौ बहत्तर वार्ड हैं, दो सौ बहत्तर वार्ड में जो उन्होंने कहा कि शराब की दुकानें खुलेंगी, साढ़े आठ सौ दुकानें जो हैं 2016 में भी थी, साढ़े आठ सौ दुकानें आज भी हैं। और हमारे मनीष सिसोदिया जी ने कहा है कि साढ़े आठ सौ दुकानों से ऊपर ये बढ़ाई नहीं जाएगी संख्या आगे भी।
थी पूनम जिंदल, उनसे बात की, पता नहीं कौन सी कैलकुलेशन उन्होंने लगाई, उन्होंने कहा कि दिल्ली में तीन हज़ार दुकानें हो जाएंगी। मुझे अभी तक वो कैलकुलेशन समझ नहीं आई।
सर मैं आपको हमारे मनीष सिसोदिया जी की फुटेज दे दूंगा, उनको दिखा दीजिएगा। और दिल्ली की आबकारी नीति पे उनको गहन चिंतन करने की ज़रूरत है, उनको पढ़ना भी पड़ेगा कि क्या है। पहले इनको अपना जाके सर्च रिसर्च करने की ज़रूरत है कि किस मुद्दे पे बोलने जा रहे हैं, उसके बाद बोलना पड़ेगा इनको। देखिए, जो आज प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आज भाजपा वाले रोड पर उतर के जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, परसों उन्होंने प्रोटेस्ट किया, तमाम गाड़ियां, सरकारी गाड़ियां तोड़ दी, पंचर कर दी गई और लोगों को घंटों उन्होंने फंसाए रखा, हाईवे जाम कर दिए। देखिए, इतना बड़े कोरोना काल के अंदर बिना मास्क के इन्होंने, एक तो कोरोना काल दिल्ली में इतनी तेज़ी से वैसे ही बढ़ रहा है, ऊपर से इन्होंने बिना मास्क के और उन्होंने प्रदर्शन किया है। मैं इनसे कहना चाहता हूं, जो हर वार्ड के अंदर गली कूचों में जो अवैध शराब के ठिकाने हैं, अरब अवैध शराब के अड्डे हैं, जो चारपाई पे बैठ के घरों के मकान के में बैठ के छोटे छोटे मकानों में जो शराब बेची जाती है, कच्ची शराब, जिसके हर साल सरकार को हजारों लाखों करोड़ों का नुकसान होता है, उसको क्यों नहीं बंद कराते? उसके सामने जाके क्यों क्यों प्रदर्शन नहीं करते? मैं कि ये आपने जिस जिस पार्षद का नाम दिया, मैं उनके घर के पास में शराब बिकती हुई दिखा सकता हूं आपको, उनके वार्ड के अंदर मैं दर्जनों दुकानें दिखा सकता हूं। तो है हिम्मत उनको जाके बंद करवाने की? बिल्कुल हिम्मत नहीं है। ये केवल चुनावी राजनीति कर रहे हैं। दो तीन महीने बाद चुनाव है दिल्ली के अंदर और आज भाजपा को कोई मुद्दा नहीं है तो वो जाके शराब नीति पे बात कर रहे हैं, जबकि उनको तो ठीक से पता भी नहीं है कि शराब नीति ये है क्या। पहले पहले ये लोग जो थे पैंतीस सौ करोड़ का नुकसान करते थे रेवेन्यू का, दिल्ली सरकार को नुकसान होता था, क्योंकि जो सरकारी दुकानें हुआ करती थी उसके बगल में ही प्राइवेट ठेके खोल दिया करते थे।
अच्छा, लीगली जब दुकानें खोली गई हैं, लीगली सब कुछ काम हो रहा है, सिस्टम से शराब बिच रही है, तो सीलिंग क्यों हो रही है? अब कल आपकी वार्ड में ही, डाबड़ी वार्ड में दो दुकानें सील हुई हैं, क्यों सील हो रही हैं? क्यों नहीं रोक पा रही है केजरीवाल सरकार उनको?
परवीन जी, आपको पता होगा जब कोई मकान बनता है तो एमसीडी से नक्शा पास कराया जाता है और हर दुकान का लाइसेंस बनता है। पहले इन्होंने तो लाइसेंस जारी कर दिए, आज उनको सील करके दिखा रहे हैं कि हम राजनीति कर रहे हैं। तो ये प्योर राजनीति है और दिल्ली की जनता इस चीज को समझती है। आपने किसी जनता को देखा विरोध करते हुए? आपने किसी व्यक्ति को देखा विरोध करते हुए? ये केवल इनके पास कोई मुद्दे नहीं है। आने वाले चुनाव में जो निगम के चुनाव दिल्ली के अंदर है, इनको हारता हुआ दिल्ली की सीट हारती हुई दिख रही है इनको, और एमसीडी से ये पंद्रह साल के बाद इनकी विधायक तय है, इसीलिए ये बौखलाए हुए हैं। देखिए, ये तो एमसीडी है और उनके मेयर हैं और तीनों एमसीडी में उनके ही मेयर हैं, भाजपा के ही मेयर हैं। अब वो अपने हिसाब से किस तरह से राजनीति करते हैं ये उनके ऊपर है, क्योंकि दिल्ली पुलिस भी इनके हाथ में है, हमारे पास तो दिल्ली पुलिस भी नहीं है, एमसीडी पूरी इनके पास में है। तो सीलिंग डीसीलिंग करने का तो निर्णय सारा यही है ना। आज के टाइम आज देख लीजिए, पिछले चार पाँच साल पहले जो दुकानें फैक्ट्रियां सील हुई थी, आज तक वो खुली नहीं है। तो सीलिंग डीसीलिंग का मुद्दा तो इनके पास ही है ना।
तो आपको लगता है कि पावर का गलत पावर का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं लोग?
सर, पावर का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन पावर को वहां इस्तेमाल करें ना जो कि गली कूचों में शराबें बिकती हैं, अवैध शराबें बिकती हैं, खाटों पे शराब बिकती हैं, वहां से रोज काम करने वाले महिलाएं जाती हैं और बच्चे स्कूल जाते हैं पढ़ने के लिए, उनके घरों में शराब पी रहे होते हैं लोग, पी पी के घर से निकलते हैं, और वहाँ लड़कियाँ जाती हैं, वहाँ से बुजुर्ग जाते हैं, बहुत बुरा बुरा, बुरा असर पड़ता है।
उससे भी बुरा असर पड़ता है। नहीं, जो रैलियों की मैं बात कर रहा था, केजरीवाल लगातार पंजाब में रैलियां कर रहे हैं और उसके बाद उनको खुद को भी कोरोना हो गया, तो इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, रैलियां तो तमाम पार्टियां कर रही हैं, मोदी जी भी रैली कर रहे हैं, धड़ाधड़ रैलियां कर रहे हैं, योगी आदित्यनाथ भी धड़ाधड़ रैलियां कर रहे हैं, चाहे आप कांग्रेस की बात कर लीजिए, चाहे भाजपा की बात कर लीजिए, तमाम नेता लोग रैलियां कर रहे हैं। मगर मैं जनता से ये रिक्वेस्ट करूंगा, निवेदन करूंगा कि वो मास्क जो सबसे पहली जो प्रोटेक्शन है मास्क, उसको ज़रूर लगा के रखें और इसके साथ साथ जो कोविड के नियमों का पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। मेरा सभी देशवासियों से ये निवेदन है कि जिस प्रकार से हमने दो दो कोरोना काल काट दिए और उसके अलावा काम धंधों का नुकसान हुआ, मैं नहीं चाहता हूँ किसी के काम धंधे का नुकसान हो, किसी की जान माल का नुकसान हो, तो सावधानी बरतें और कोविड के नियमों का पालन करें। हम फिर से जीतेंगे और ये कोरोना को हराएंगे।
अमित जी, बहुत अच्छा एक मैसेज आप दे रहे हैं। एक चीज़ और मैं समझना चाहता हूं, क्योंकि आप उसी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, दिल्ली सरकार ने जो वीकेंड कर्फ्यू लगाया है, लोग ये कह रहे हैं कि क्या पाँच दिन कोरोना छुट्टी पर रहता है कि दो दिन का सिर्फ कर्फ्यू लगाया गया है, पाँच दिन कोरोना नहीं आएगा?
देखिए प्रवीण जी, सांकेतिक जो चीज़ें थी, पहले नाइट कर्फ्यू लगाया गया लेकिन उससे भी भीड़ काबू में नहीं हुई। उसके बाद वीकेंड कर्फ्यू लगाया गया क्योंकि लोग जो है छुट्टी के दिनों में ही बाहर निकलते हैं, शॉपिंग मॉल जाते हैं, दुकानदारी करने जाते हैं, तो भीड़ मार्केट में बढ़ती है। तो ये एक सांकेतिक है, पिछले वर्ष भी ऐसे लगाया गया था और अगर ये नहीं काबू में आता है और क्योंकि संक्रमण दर आठ परसेंट से ऊपर हो गई है और ये बहुत चिंताजनक बात है, तो अगर नौबत ना आए, मैं तो कहता हूँ कि नौबत ना आए पूर्ण लॉकडाउन की, तो मैं सभी लोगों से फिर निवेदन करता हूँ कि कोविड के नियमों का पालन करें। जिस तरह से मास्क हमने लगा के हमने जीता था इस कोरोना को, उसी तरह से पुराने हम नियम पालन करें और कोरोना की दोनों वैक्सीन लगवाएं, बहुत ज़रूरी है दूसरी वैक्सीन भी लगवानी। उसके बाद हम चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी मोदी जी बूस्टर डोज भी प्रबंध करें और जो 15 साल से 18 साल के बच्चों के लिए जो जो कोरोना की वैक्सीन का निकली है, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और सभी बच्चों से भी मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जाएं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराएं 15 साल से 18 साल के बच्चे, ताकि वे कोरोना से सेफ रह सकें।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे मेरे साथ द्वारका विधानसभा के उपाध्यक्ष अमित कनौजिया, जिन्होंने मुझसे बात की शराब नीति पर और इसके साथ ही साथ एक मैसेज दिया कि कोरोना से बचाव के लिए आपकी समझदारी ही काम आएगी। आप मास्क लगाएं, सतर्क रहें, सावधान रहें, सुरक्षित रहें। कैमरा जर्नलिस्ट नीरज के साथ Praveen, India time twenty four news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।